Hello friends, animology study channel में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में फिर से हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। Pisces जो सुपर क्लास थी उसमें हमने एक नंबर क्लास प्लेकोडर्मी, दो नंबर क्लास कॉन्ड्रियोक्थीज का जो अध्ययन था वो कर लिया था। आज हम बात करने वाले हैं एक थर्ड क्लास जो है सुपर क्लास Pisces की, Osteichthyes. आज हम देखेंगे इस वीडियो में कि Osteichthyes जो क्लास है इसको आगे किस प्रकार क्लासीफाई किया गया है और इनके जो करेक्टर्स जो हैं वो भी हम डिटेल से देखने वाले हैं। और ये जो वीडियो है काफ़ी हम डिटेल से देखने वाले हैं इस टॉपिक को, तो आप वीडियो जो है वो कंप्लीट देखें। और इस, ये जो पीडीएफ है ये मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। हम यहाँ देखेंगे कि Osteichthyes जो है उसमें Dipnoi है, crossopterygii है, Actinopterygii है, लंग फिश क्या होती है, ठीक है। तो इन सभी का जो आंसर है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए, जो सुपर क्लास Pisces जो है उसमें प्लेकोडर्मी जो थी वो विलुप्त हो गई थी। कॉन्ड्रियोक्थीज हमने देखा था कि जितनी भी उपास्थिल मछलियां थी उसे कॉन्ड्रियोक्थीज खा गया। और जो थर्ड क्लास जो है Osteichthyes, जो कि सबसे महत्वपूर्ण क्लास है Pisces जो सुपर क्लास है इसकी, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसको हम bony fishes नाम देते हैं। इनको bony fishes नाम दिया गया क्योंकि इनमें अंदर जो है एंडोस्केलेटल के रूप में बोन्स प्रेजेंट होती हैं। और अब हम देखते हैं एक एक करेक्टर इनका, Osteichthyes जो जितनी भी मछलियां हैं उनके करेक्टर देखते हैं। तो देखिए, Osteichthyes जो नाम है ये ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसमें दो शब्द हैं ग्रीक के। एक शब्द है ओस्टियोन जिसका मतलब होता है बोन, और दूसरा जो शब्द है इक्थियस जिसका मतलब होता है फिश, ठीक है। यानी जिन फिश में बोन पाई जाती हैं ऐसी मछलियों को bony fishes या Osteichthyes के अंतर्गत रखा गया। दूसरी बात, हमने देखा था कि कॉन्ड्रियोक्थीज जो मछलियां थी वो नॉर्मली समुद्र में गहराइयों में पाई जाती हैं, जबकि Osteichthyes जो हैं वो सभी प्रकार का जो एक्वाटिक जो एनवायरनमेंट होता है, जहाँ भी जैसे फ्रेश वाटर हो या मेराइन वाटर हो या पानी जो है वो कोल्ड हो या हॉट हो, सभी जगह जो है ये पाई जाती हैं, ठीक है। हैबिटाट हो गई इनकी कि ये सभी प्रकार के वाटर में प्रेजेंट होती है। और बॉडी जो है इनकी स्पिंडल शेप्ड होती है और स्ट्रीमलाइन होती है, याद रखने वाली बात है। इसके अलावा इसमें दोनों प्रकार के फिन होते हैं, मीडियन फिन भी होते हैं और पेयर्ड फिन भी होते हैं, ओके।
मीडियन फिन और पेयर्ड फिन। और जो फिन जो है उनमें फिन रे जो है वो भी क्या होती हैं, प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। इसके अलावा टेल जो है वो होमोसर्कल टाइप की होती है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि एक टेल जो होती है वो होती है होमोसर्कल और एक टेल होती है वो हिटेरोसर्कल होती है। तो हिटेरोसर्कल में क्या होता है कि ऊपर वाली जो लोब की जो पाली है वो और नीचे वाली लोब की पाली छोटी बड़ी होती है, जबकि होमोसर्कल में ये क्या होती है, बराबर होती है पीछे से, ठीक है। तो आप ये मछली है ये आप देख सकते हैं, ये देखिए मैंने एक डायग्राम लगाया है इसमें। तो ये जो पीछे से जो पालियां जो हैं, दो ऊपर वाली पाली और नीचे वाली पाली, ये दोनों बराबर हैं लगभग, ठीक है। तो होमोसर्कल है इसकी टेल। इसके अलावा स्किन्स पर क्या होता है, इनमें गेनोइड, साइक्लोइड या टीनोइड टाइप के जो स्केल्स जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं, जबकि कॉन्ड्रियोक्तीज में हमने देखा था प्लेकोइड टाइप के स्केल्स प्रेजेंट थे। यहाँ पर यह भी ध्यान रखने वाली बात है कि कुछ ऐसी मछलियां भी हैं जिनमें स्केल्स जो है वो क्या होते हैं, अब्सेंट होते हैं, ओके। और नोटोकोड जो है, नोटोकोड क्या होते हैं, वर्टिब्राई के रूप में प्रेजेंट होते हैं, और पेल्विक ग्रिडल जो है वो बहुत ही स्मॉल या एब्सेंट होती है। वहाँ पे हमने देखा था पेल्विक ग्रिडल जो थी वो अच्छी वेल डेवलप्ड थी कॉन्ड्रियोक्तीज में। इसके अलावा कॉन्ड्रियोक्तीज में क्लेस्पर नामक एक रिप्रोडक्टिव के लिए मेल में स्ट्रक्चर पाई जाती थी क्लेस्पर, जो कि पेल्विक फिन जो थे उसी से बनती थी। जबकि यहाँ पे क्या होता है Osteichthyes में क्लेस्पर जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, ओके। इसके अलावा अगर आगे हम बात करें तो क्लोएका जो है वो इसमें एब्सेंट होता है। वहां पे कॉन्ड्रियोक्तीज में क्लोएका प्रेजेंट था और क्लोएका में ही एलिमेंट्री कैनाल जो है, इसके अलावा रिप्रोडक्टिव जो प्रोडक्ट है या जो उत्सर्जन से रिलेटेड प्रोडक्ट है, तीनों के लिए एक ही छिद्र था जिसे हम क्लोएका नाम दिया था। और यहाँ पे क्लोएका नहीं पाया जाता, एनस पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा रिस्पायरेशन के लिए यहाँ पे क्या होता है, चार जोड़ी गिल प्रेजेंट होती हैं जो कि ओपेरकुलम द्वारा ढके रहते हैं। ध्यान रखने वाली बात है, ओपेरकुलम द्वारा इसमें ढके रहते हैं। रेस्पायरेशन के लिए जो चार पेयर गिल पाए जाते हैं उसके लिए ओपेरकुलम संरचना पाई जाती है ढकने के लिए, जबकि कॉन्ड्रियोक्तीज में ओपेरकुलम क्या होता है, एब्सेंट होता है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं, एक एक करेक्टर हम देख रहे हैं। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो के नीचे जो लाइक वाला बटन है वो दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नए हैं तो। चलिए आगे बात करते हैं, हम आगे और करेक्टर देखते हैं कि इसमें क्या होता है, एक पेयर क्या होता है, वन एयर ब्लेडर होता है, वन एयर ब्लेडर होता है। इसके अलावा इसे हम स्विंग ब्लेडर भी बोलते हैं। इसमें एयर ब्लेडर पाए जाते हैं और एयर ब्लेडर क्या करते हैं, ये तैरने में सहायता करते हैं। इसके अलावा ये कुछ मछलियों में फेफड़े की तरह काम करते हैं। आगे हम एक जब इसका classification देखेंगे तो हम देखेंगे कि उस लंग्स फिश बोलते हैं, तो उनमें ये एयर ब्लेडर लंग्स का कार्य करते हैं। और ये कुछ फिश जो हैं Dipnoi जैसे ये मैंने लिख रखा है यहाँ पे, Dipnoi में क्या होता है कि ये एयर ब्लेडर जो है वो लंग्स का काम है करता है, ठीक है। और हार्ट जो है इनका टू चैम्बर्ड होता है और कोनस वेनोसस और कोनस आर्टियोसस प्रेजेंट होते हैं इनमें। कोनस वेनोसस और आर्टियोसस जो हैं ये हम जब मछली का सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ते हैं तब हम उनमें कुछ स्ट्रक्चर पढ़ते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम में, तो उसमें हम देखते हैं कोनस वेनोसस और आर्टियोसस क्या होते हैं, तो वो भी इनमें क्या होता है, प्रेजेंट होता है। और आरबीसी जो है इनकी गोल होती है और न्यूक्लिएटेड होती है, न्यूक्लियस इसमें पाया जाता है। ये ध्यान में रखने वाली बात है, इंपॉर्टेंट करेक्टर है ये भी। इसके अलावा ये जो एनिमल हैं Osteichthyes के जितने भी एनिमल हैं ये सभी पोइकिलोथर्मस होते हैं, यानी इनका तापमान जो है वो इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है, ठीक है। इसके अलावा उत्सर्जन के लिए इनमें क्या पाया जाता है, मेसोनेफ्रिक टाइप की नेफ्रिडिया पाई जाती है और ये यूरियोटेलिक होते हैं, ओके। और इसके अलावा इसमें क्या होता है, दस पेयर क्रेनियल नर्व प्रेजेंट होती है, दस पेयर। और ब्रेन जो है उसमें स्मॉल ओल्फैक्टरी लोब होता है, एक स्मॉल सेरेब्रम होता है और इसमें ऑप्टिक जो लोब है वो वेल डेवलप्ड होता है। इसके अलावा सेरेबेलम जो है वो भी प्रेजेंट होता है। ये हम ब्रेन के पार्ट देख रहे हैं। ओल्फैक्टरी लोब स्मॉल होता है, सेरेब्रम भाग होता है ब्रेन का वो स्मॉल होता है, और इसमें ऑप्टिक लोब जो है वो वेल डेवलप्ड होता है और सेरेबेलम भाग जो है वो भी प्रेजेंट होता है। और इंटरनल ईयर जो है इसकी खास बात यह है कि इसमें जो तीन सेमिलुनर जो कैनाल जो होती हैं या नाल जो होती हैं वो इसमें प्रेजेंट होती है। इसके अलावा लेटरल लाइन जो सिस्टम होता है जिसे जो एक टाइप से मछलियों में सेंसरी ऑर्गन का काम करता है लेटरल लाइन सिस्टम, ये भी क्या होता है इसमें वेल डेवलप्ड होता है। और इसमें जो लिंग जो है वो पृथक होते हैं, अलग अलग होते हैं, मेल और फीमेल। गोनेड जो है वो पेयर के रूप में पाए जाते हैं और फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल होता है। और नॉर्मली ये सभी मछलियाँ क्या हैं, वीवीपेरस हैं, लेकिन कुछ मछलियाँ ओवो वीवीपेरस और वीवीपेरस भी हैं, ओके। और डेवलपमेंट जो है वो डायरेक्ट होता है, मेटामॉर्फोसिस बहुत ही रेयर होता है इसके अंतर्गत, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं, Osteichthyes जो मछलियां हैं जिसे हम bony fishes बोलते हैं, इनके नॉर्मल करेक्टर हैं। ये फीचर्स हो गए इनके। इसके बाद हम आगे बात करते हैं इनके classification की, और फिर हम इस classification को डिटेल से लेने वाले हैं। तो आप एक एक चीज़ को नोट करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें ये सारी की सारी। देखिए Osteichthyes जो मछलियां हैं, जो एक Osteichthyes जो क्लास है, सुपर क्लास स्पीसीज होगी इनकी, ठीक है। तो इसको दो सब क्लास में डिवाइड किया गया है। कौन सी कौन सी, एक का नाम है sarcopterygii, दूसरी का नाम है Actinopterygii. और sarcopterygii जो है इसे हम फ्लेसी फिन मछलियां भी बोलते हैं और Actinopterygii को हम रे फिन्ड फिश भी बोलते हैं, रे फिन्ड फिश बोलते हैं इनको। sarcopterygii जो है इसको आगे दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, crossopterygii जिसमें latimeria आती है, आगे हम देखेंगे डिटेल्स इनको। इसके अलावा एक Dipnoi जो है वो दूसरा ऑर्डर है sarcopterygii सब क्लास का, जिसमें लेपिडोसाइरेन आती है। ओके, और इसके अलावा Actinopterygii जो सब क्लास है उसको हम फिर सुपर ऑर्डर में डिवाइड करते हैं, तीन सुपर ऑर्डर बनाते हैं इसके। एक का नाम है कॉन्ड्रियोस्टियाई, दूसरे का नाम है Holostei और तीसरे का नाम है Teleostei. कॉन्ड्रोस्टी जो सुपर ऑर्डर है इसको दो आगे फिर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। एक का नाम है पोलिटेरिफॉर्मिस, इसके अलावा दूसरे का नाम है एसीपेंसरीफॉर्मिस और इसमें पोलिस्टियस स्टेरियस जो है पोलिप्टेरियस, ये क्या आती है, फिश इसमें आती है। ये भी हम आगे डिटेल से देखने वाले हैं। इसके अलावा आगे अगर हम बात करें Holostei, तो इसको भी आगे ये सुपर ऑर्डर है Holostei, Actinopterygii सब क्लास का और Osteichthyes क्लास का। सुपर ऑर्डर कौन सा दूसरा, Holostei. एमीफॉर्मिस इसका ऑर्डर है। इसके अलावा दूसरा ऑर्डर जो है वो सेमनियोंटीफॉर्मिस। ओके, दो ऑर्डर हैं और इसमें लेपिडोस्टियस जो है वो मछलियाँ आती हैं। इसके अलावा आगे तीन नंबर जो सुपर ऑर्डर है Actinopterygii सब क्लास का, उसे हम बोलते हैं Teleostei और जिसके बहुत सारे ऑर्डर हैं। तो ये ऑर्डर आपको नॉर्मली आपको केवल और केवल ऑर्डर के नाम और एग्जाम्पल जो मैंने आगे लिख रखे हैं, ऑल डायग्राम भी दिखा रखे हैं मैंने इन सभी मछलियों के आगे, तो वो आपको याद रखना है, ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जाना है। तो देखिए इनके ऑर्डर के नाम देख लें। सबसे पहले एक ऑर्डर आता है, इसमें लगभग इसको पंद्रह ऑर्डर में डिवाइड किया गया है टीलियोस्ट जो सुपर ऑर्डर है उसको। देखिए नंबर एक है साइप्रिनिफॉर्मिस, नंबर दो है एंगुइलीफॉर्मिस और नंबर तीन है सिंगेथीफॉर्मिस। इसके अलावा नंबर चार है इकाइनीफॉर्मिस, एकाइनीफॉर्मिस, इसके अलावा प्लूरोनेक्टिफॉर्मिस, इसके अलावा क्लूपिल क्लूपीफॉर्मिस, इसके अलावा स्कोपेलिफॉर्मिस, बेलोनीफॉर्मिस, चेनिफॉर्मिस, इसके अलावा सिम्ब्रेकिफॉर्मिस और इसके अलावा पेर्सिफॉर्मिस, टेट्राओडेंटोफॉर्मिस और लोफिफॉर्मिस और मेस्टासेम्बेलिफॉर्मिस, इसके अलावा स्कॉर्पियनिफॉर्मिस। ओके, तो ये पंद्रह ऑर्डर हैं। ये किस सुपर ऑर्डर क्या हो गया इनका, टीलियोस्ट। इसके अलावा इसका जो सब क्लास है वो होगी Actinopterygii, क्लास होगी Osteichthyes और सुपर क्लास स्पीसीज होगी। और इससे ऊपर हम फाइलम और डिवीजन ग्रुप हम देखते हैं, उसमें वर्टिब्रा, ठीक है, वर्टिब्रे वगैरह और एग्नेथा, नेथोस्टोमेटा जो भी है हम आगे पीछे से हम देखते आ रहे हैं। तो ये आप ऑल के ऑल नोट करें और इसकी पीडीएफ जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, लिंक दे रहा हूँ इसकी, आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको डाउनलोड हो जाएगी आपके लिए पीडीएफ।
इसके अलावा अब हम एक एक जो classification है उसको हम एक एक अलग अलग देखते हैं, इनके अलग अलग करेक्टर देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। नंबर एक सब क्लास इसकी होगी sarcopterygii. हम दो सब क्लास डिवाइड की थी, देखो sarcopterygii और Actinopterygii. तो हम अब देखते हैं नंबर एक सब क्लास sarcopterygii. देखिए sarcopterygii जो मछलियां हैं इनके अन्य नाम देखिए, इनको हम लोब फिन्ड फिश बोलते हैं। इसके अलावा फ्लेसी फिन जो पाई जाती हैं इसके लिए इसे नाम फ्लेसी फिन वाली मछलियां भी दिया गया। इसके अलावा ये क्या करती हैं, एयर ब्रीथिंग फिशेज, हम इसको बोलते हैं एयर ब्रीथिंग फिशेज भी बोलते हैं, ठीक है, sarcopterygii को, क्योंकि इनमें एक क्लास आएगी आगे देखेंगे हम, Dipnoi, Dipnoi जो है इसमें एक ऑर्डर आएगा तो उसमें मछलियां जो हैं वो हवा से सांस ले लेती हैं लंग्स के द्वारा, क्योंकि उसमें एयर ब्लेडर जो है वो लंग्स की तरह काम करते हैं, तो इसलिए इनका नाम एयर ब्रीथिंग फिश रखा गया। इसके अलावा इसमें कोमल जो है वो फिन पाए जाते हैं, इसलिए फ्लेसी फिन नाम दिया गया। और इसमें पाल वो बड़ी बड़ी पालियाँ होती हैं तो फिन के अंतर्गत लोब होते हैं, इसके लिए इसे लोब फिन्ड फिश नाम दिया गया। ओके, ग्रीक भाषा का शब्द है sarcopterygii, जिसमें सार्कोस का मतलब होता है फ्लेसी और टेरिंजियम का मतलब फिन होता है, तो जिसमें फ्लेसी फिन पाए जाए इसलिए इसका नाम sarcopterygii पड़ा। इसके अलावा इसमें पेड फिन जो है वो पेडल लाइक होते हैं, लोब्ड होते हैं, और इसमें क्या होता है, बोनी सेंट्रल एक्सिस द्वारा ये क्या होते हैं, कवर्ड होते हैं। फिन्स की बात चल रही है यहाँ पे। टेल जो है वो इसकी हेटेरोसर्कल होती है, और ये जो सब क्लास जो है इसको पहले कोइनिक्थीज नाम दिया गया था। क्या नाम दिया था? कोइनिक्थीज, क्योंकि इसका रीजन ये था कि ग्रीक भाषा का शब्द कोयना जिसमें जिसका अर्थ होता है फनल, और इतिहास मतलब फीस, ठीक है, कोयनिक मतलब हो गया फनल फीस, यानी इनमें जो ओल्फैक्टरी सैक जो था ना वो क्या था, आंतरिक नासा द्वार या कोयना जिसे बोलते हैं, आंतरिक नासा द्वार या कोयना के द्वारा बक्कल केविटी से जुड़ा हुआ रहता था, ठीक है। इसमें ओल्फैक्टरी सैक जो है वो एक छिद्र द्वारा या नासा द्वारा या कोयना द्वारा बकल केविटी से जुड़ा रहता था, और इसीलिए कोयना नाम द्वारा जुड़ा रहने के कारण से कोयनिक्थीज नाम दिया गया था सबसे पहले sarcopterygii को। बाद में इसका नाम जो है वो बदल दिया था, sarcopterygii कर दिया गया था। अब आगे हम देखते हैं कि sarcopterygii जो है इसको दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया, एक तो crossopterygii और Dipnoi. तो अब हम बात करते हैं सब क्लास जो sarcopterygii थी उसके दो ऑर्डर डिवाइड किए, crossopterygii और Dipnoi, ठीक है। तो इनको भी हम डिटेल से देख लेते हैं थोड़ा कि crossopterygii जो है ये एक ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसमें क्रोसो जो शब्द है इसका मतलब होता है फ्रिंज, और टेरिक्स जो है इसका मतलब होता है फिन, लिख लेना फिन सब, ठीक है।
तो यानी जिसमें एक फ्रिंज के रूप में क्या पाए जाते हैं, फिन्स पाए जाते हैं, इसलिए इसका नाम crossopterygii रखा। ये देखिए आप देख सकते हैं जो झालर जो होती है, फ्रिंज जो होती है, उसके समान इसमें क्या है, फिन प्रेजेंट है। इसके अलावा इसमें पेयर्ड फिन जो है वो, अ, लोब युक्त होते हैं और टेल फिन जो है इसमें तीन पालियां पाई जाती हैं। याद रखने वाली बात है कि सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर है इनका कि crossopterygii के जो टेल का जो फिन होता है, एनल फिन बोलते हैं जिसके, जिस, जिसमें क्या कितनी पालियां पाई जाती हैं, तीन लोब प्रेजेंट होती हैं। इसके अलावा इसमें प्री मैक्सिला और मैक्सिला की इसमें प्रेजेंट होती हैं। स्पाइरेकल जो है इसमें एब्सेंट होता है। इसके अलावा एयर ब्लेडर जो है वो भी रिड्यूस्ड होता है। crossopterygii और Dipnoi में यही डिफरेंट है कि इसमें एयर ब्लेडर रिड्यूस्ड, जबकि Dipnoi में अच्छे वाला एयर ब्लेडर पाया जाता है। और एक इंपॉर्टेंट बात कि crossopterygii जो है वो, अ, डायरेक्ट एंसेस्टर हैं एम्फीबिया के, यानी इसके बहुत सारे ऐसे करेक्टर हैं जो एम्फीबिया से सिमिलर हैं, इसीलिए हम डायरेक्ट एंसेस्टर जो है एम्फीबिया का वो crossopterygii को ही मानते हैं। ओके, इसके अलावा इसका ओरिजिन जो है वो डेवोनियन काल में हुआ था और ये विलुप्त हो गए थे क्रिस्टेशियस पीरियड के अंतर्गत। क्रिस्टेशियस में क्या हो गए थे, विलुप्त हो गए थे। उनके बहुत सारे ऐसे करेक्टर हैं जो एम्फीबिया से सिमिलर हैं और इसीलिए इनका डायरेक्ट एंसेस्टर जो है एम्फीबिया का वो crossopterygii मछलियाँ ही हैं। ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एग्जाम्पल इसमें latimeria हो गया, जो कि एकमात्र जो है crossopterygii का लिविंग जीन्स है। अभी जिंदा केवल एक ही जीन्स है latimeria. और latimeria जो शब्द है वो जे आई बी स्मिथ ने दिया था। ओके, और ये जो डायग्राम है ये latimeria का डायग्राम है। ये नॉर्मली ये रियल वाला डायग्राम है, ठीक है। आगे डायग्राम दिखाऊंगा मैं, उसमें थोड़ा आपको परिवर्तन लग सकता है, लेकिन रियल में ये जो latimeria है वो ऐसी दिखाई देती है। इसके अलावा दूसरा जो ऑर्डर है Dipnoi, कौन सी सब क्लास, sarcopterygii का। इसकी अगर हम बात करें तो इन्हें लंग फिश या अंकल ऑफ एम्फीबिया नाम भी बोलते हैं इनको। इनको एक नाम हो गया इनका लंग फिशेज, दूसरा नाम हो गया इनका अंकल ऑफ एम्फीबियन, क्योंकि डायरेक्ट एंसेस्टर तो crossopterygii हो गए, लेकिन बहुत सारे करेक्टर इनमें भी ऐसे होते हैं जो एम्फीबिया से सिमिलर होते हैं, इसलिए इसको अंकल बोलते हैं Dipnoi जो है ऑर्डर को। और इनमें एयर ब्लेडर जो है वो लंग्स की तरह कार्य करता है, इसलिए इनका लंग्स फिश नाम दिया गया है। ग्रीक भाषा का शब्द है डाई, जिसका मतलब होता है डबल, और नॉइज जो शब्द है इसका अर्थ होता है ब्रीथिंग, ठीक है, यानी जिसमें डबल ब्रीथिंग की जो जो मैकेनिज्म है वो पाई जाती है। दो यानी ये लंग्स के द्वारा भी कर सकते हैं और गिल्स के द्वारा भी रेस्पिरेशन जो है वो कर सकते हैं, इसलिए इनका नाम Dipnoi रखा गया, ठीक है। और ये ऐसे ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हैं Dipnoi के जो फर्स्ट जो क्या था टेरेस्ट्रियल एनिमल जो थे ना फेस्ट, उसके ये बिलोंग करती हैं, यानी इनमें कुछ ऐसे करेक्टर हैं जो आज कल जो ये टेरेस्ट्रियल एनिमल जितने भी हैं उससे बिलोंग रखते हैं ये, ठीक है, Dipnoi में। इसके अलावा क्लोजली रिलेटेड है एम्फीबियन से, इसीलिए इनको नाम दिया गया एंक्लो एम्फीबिया, ठीक है, एम्फीबिया। रेस्पायरेशन के लिए क्या ये दो मीडियम में रेस्पायरेशन कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एयर ब्लेडर जो है वो, एयर ब्लेडर जो है इसमें क्या होता है, ध्यान रखने वाली बात है, ये मछलियाँ बाहर तक आ जाती हैं टेरेस्ट्रियल तक, ठीक है ना। तो एक टेरेस्ट्रियल जो है ये पहले सबसे पहले यही एनिमल थे जो टेरेस्ट्रियल की तरह इसमें बहुत सारे करेक्टर देखे गए, ठीक है। एयर ब्लेडर जो है वो फंक्शन करता है लंग्स की तरह, टेरेस्ट्रियल जो एनवायरनमेंट होता है वहाँ पे, वो साइक्लोड स्केल्स प्रेजेंट होते हैं इनकी बॉडी पे। इसके अलावा इनके तीन ऑर्डर लिविंग है, इनका एक ऑर्डर लिविंग था latimeria, जबकि इनके तीन ऑर्डर लिविंग हैं। और कौन कौन से लिविंग ऑर्डर हैं वो, एक तो है नियोसेरेटोडस, एक है प्रोटोप्टेरस और एक है लेपिडोसायरन, ओके। और नियोसेरेटोडस जो है इसे हम ऑस्ट्रेलियन लंग फिश बोलते हैं, ऑस्ट्रेलियन लंग फिश। इसके अलावा प्रोटोप्टेरस जो है इसे अफ्रीकन लंग फिश नाम दिया जाता है कॉमन भाषा में, और लेपिडोसायरन जो है इसे अमेरिकन जो है साउथ अमेरिकन वगैरह नाम, साउथ अमेरिकन लंग फिश नाम दिया जाता है। यानी ये जितने भी लंग फिश हैं ये अफ्रीका, साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया के फ्रेश वाटर में पाई जाती हैं। आप ये डायग्राम देख सकते हैं, ये डायग्राम क्रम से सीरीज से लगाए मैंने। नियोसेरेटोडस जो है वो इसका डायग्राम ये है, ठीक है। इसमें देखो ये वाली स्ट्रक्चर देखो, ठीक है, पेडल लाइक इसमें क्या है, गिल्स हैं, एयर ब्लेडर प्रेजेंट है। इसमें प्रोटोप्टेरस जो है वो इसका डायग्राम ये है, रियल में ये ऐसी होती है। लेपिडोसाइरिन जो है रियल में डायग्राम इसका ये होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है दो ऑर्डर हैं, और कौन से सब क्लास के ऑर्डर हैं, सब क्लास sarcopterygii के ऑर्डर हैं। कौन कौन से, crossopterygii और Dipnoi. जिसमें इंपॉर्टेंट बात है, एक एक करेक्टर जो है इनका इंपॉर्टेंट है, शब्द का अर्थ इंपॉर्टेंट है इसका, ऑर्डर के शब्द का। इसके अलावा एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये तो हो गए इनके डायग्राम रियल वाले। अभी हम जो बुक्स में डायग्राम बनाते हैं वो ऐसे होते हैं। देखो ये तो हो गया latimeria का डायग्राम। अब डायग्राम से आप बहुत सारे कमेंट बना सकते हो और इसका जो classification है वो भी आप आराम से कर सकते हो, क्योंकि देखो classification जो है, अब मैंने मेरे को अगर latimeria का करना है तो देखो इसकी फाइलम Chordata, ठीक है, और इसमें आगे मैं जाऊंगा तो डिवीजन करूंगा मैं और सब फाइलम करूंगा तो इसमें क्रेनिएट हो गया, और उसके बाद मैं आगे जाऊंगा डिवीजन में वर्टिब्रेट से और ग्रुप में बाद में नेथोस्टोमेटा में, क्योंकि जबड़े इनमें, और सुपर क्लास इसकी फीसीज होगी, और क्लास जो है इसकी Osteichthyes होगी, और इसकी जो सब क्लास है वो sarcopterygii होगी, और इसका ऑर्डर जो है वो crossopterygii हो गया, और इसका जीनस जो है वो latimeria हो गया, ठीक है। तो ये इस प्रकार से latimeria का हम क्या कर सकते हैं, classification कर सकते हैं। और इसमें कुछ भी चेंज करना नहीं है, केवल ऑर्डर का नाम चेंज करना है classification में, और Dipnoi कर देना है, और ये जो classification है वो किसका हो जाएगा, लेपिडोसायरन का हो जाएगा। तो यहाँ से आप classification कर सकते हैं, एक एक करेक्टर लिख सकते हैं और डायग्राम लिख सकते हैं, और डायग्राम से भी अपन क्या कर सकते हैं, लगभग पंद्रह बीस जो करेक्टर हैं वो इससे डेवलप किए जा सकते हैं। जैसे latimeria जो है इसमें देख लो आप, ठीक है, कोडल फिन है, इसके अलावा डोर्सल फिन है इसमें, इसके अलावा ओपेरकुलम प्रेजेंट है, आइज जो है, ठीक है, और इसमें pectoral fin, pelvic fin, anal fin, ये सभी आपको फिने दिखाई दे रहे हैं। ये डायग्राम जो है वो latimeria का है, crossopterygii की ये मछली है। इसके अलावा आगे वाले जो तीन डायग्राम है वो प्रोटोप्टेरस, इसके अलावा नियोसेरेटोडस और लेपिडोसायरन, ये जो है ये Dipnoi मछलियाँ हैं तीनों की तीनों, ठीक है ना। तो इसमें ध्यान रखने वाली बात है ये, ओके। और इसमें देखो पेडल लाइक जो है पेक्टोरल और पेल्विक फिन प्रेजेंट है, पेडल लाइक, ठीक है, ये देखो पेक्टोरल और पेल्विक फिन, और इसी की खास बात है ये Dipnoi की, ठीक है, पेडल का काम करते हैं, लेग्स की तरह काम करते हैं, और इसमें एयर ब्लेडर जो पाए जाते हैं वो लंग्स की तरह कार्य करते हैं। तो आप ये डायग्राम देख लेना, और आप अगर बनाना चाहो तो ये बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ओके। चलिए ये तो हो गई हमारी एक सब क्लास sarcopterygii, और दूसरी सब क्लास जो है Actinopterygii. sarcopterygii सब क्लास बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है crossopterygii और Dipnoi को लेके, लेकिन हम दूसरी जो सब क्लास है उसको भी थोड़ा डिटेल से देखने वाले हैं। तो देखिए हम शुरू करते हैं अभी दूसरी सब क्लास Actinopterygii, ठीक है। और इसको हम दूसरा नाम क्या देते हैं, रे फिन्ड फिश, यानी जिसमें ऐसे फिन्स जो है ना, इस फिन्स में ये पीछे वाले जो फिन्स होते हैं इसमें रेस प्रेजेंट होती हैं ऐसे, ठीक है, इसलिए इनका नाम क्या दिया गया, रे फिन फिश। और ये जो शब्द जो है ग्रीक भाषा का शब्द है Actinopterygii, जिसमें एक्टिस मतलब रे और टेरिक्स मतलब फिन, ओके, जिसमें फिन के अंतर्गत रे प्रेजेंट होती है, इसलिए इसे Actinopterygii नाम दिया गया। और इसमें जो फिन जो है वो बहुत ही पतले होते हैं और चौड़े होते हैं, ध्यान रखने वाली बात है। और इसमें जो फ्लेसी बेसल जो लोब होती है वो क्या होती है, एब्सेंट होती है। एनल फिन जो है उसमें एपिकोडल लोब जो है वो एब्सेंट होता है, यानी दो होते हैं हाइपोकोडल लोब और एपिकोडल लोब। इसमें ऊपर वाला जो लोब है वो एब्सेंट होता है, केवल एक ही लोब पाया जाता है फिन में। और ये भी क्या होता है, थिन होता है और चौड़ा होता है, ओके। और ओल्फैक्टरी सैक जो है बकल केविटी से अटैच्ड नहीं होती है। और इस सब क्लास को तीन आगे इंफ्रा क्लास या हम बोलेंगे सुपर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। कौन सी सब क्लास है ये, Actinopterygii. Actinopterygii क्या है कि सब क्लास है। किसकी सब क्लास है ये, Osteichthyes क्लास की, ठीक है, Osteichthyes क्लास की सब क्लास Actinopterygii है। और इसको आगे तीन सुपर ऑर्डर में डिवाइड किया गया है और अब एक एक सुपर ऑर्डर को देखते हैं। तीन ऑर्डर मैंने बताया था, कॉन्ड्रियोस्टियाई, इसके अलावा Holostei और Teleostei, ठीक है। तो अब देखते हैं हम इसका भी देख लेते हैं थोड़ा थोड़ा कि सुपर ऑर्डर जो है कॉन्ड्रियोस्टियाई, इसमें अगर हम करेक्टर की बात करें तो ग्रीक भाषा का शब्द है कॉन्ड्रियोस, जिसका मतलब कार्टिलेज, और ओस्टियो मतलब बोन, यानी इसमें कुछ उपास्थि भी प्रेजेंट, उपास्थियाँ भी प्रेजेंट होती हैं और इनमें हड्डियाँ भी पाई जाती हैं, इसलिए इनका नाम कॉन्ड्रियोस्टियाई रखा गया। स्केल्स जो है इसमें गेनेट टाइप के होते हैं और एनल फिन जो है वो हेटेरो सर्कल होता है और माउथ जो है वो लार्ज साइज का होता है। इसमें माउथ का जो आगे से जो छिद्र होता है जिसे हम मुख द्वार बोल सकते हैं हिंदी में, तो वो इसका लार्ज साइज का होता है, ठीक है। और ये जो है सुपर ऑर्डर कॉन्ड्रियोस्टियाई, इसको आगे मैंने बताया था पीछे एक टेबल में कि दो इसके ऑर्डर बनाए गए, पोलिप्टेरिफॉर्मिस और एक एसिपेंसरीफॉर्मिस। पोलिप्टेरिफॉर्मिस में आती है पोलिप्टेरस और एसिपेंसरीफॉर्मिस में आती है पोलिडोन, ठीक है। तो यह इसके डायग्राम है, रियल वाले डायग्राम जो है वो इस प्रकार से पोलिप्टेरस होती है और इस टाइप से ये पोलिडोन पाई जाती है। इसे हम पेडल फिश भी बोलते हैं पोलिडोन को, ठीक है। तो ये भी आप नोट कर लेना। इसके अलावा दूसरा जो सुपर ऑर्डर है Holostei, जिसमें ग्रीक भाषा का शब्द होलोस जिसका मतलब एंटायर यानी पूरा संपूर्ण, वो ओस्टियो मतलब बोन, यानी ऐसी मछलियां जो पूर्ण रूप से बोन से बनी हो, इसलिए इनका नाम Holostei रखा गया। स्केल्स जो है वो गेनोइड और साइक्लोइड टाइप के होते हैं और टेल फिन जो है वो हिटेरो सर्कल होती है, ठीक है। और इसे भी हम आगे दो ऑर्डर में डिवाइड करते हैं। ऑर्डर नंबर एक एमीफॉर्मिस होता है और सेकंड वाला ऑर्डर जो है इसे हम सेमनियोटिफॉर्मिस बोलते हैं, ओके। तो सेमनियोटिफॉर्मिस और एमीफॉर्मिस, अगर थोड़ा थोड़ा करेक्टर देखें एक एक दो दो, तो देखो एमीफॉर्मिस जो है उसमें क्या होता है, थिन और ओवरलैपिंग साइक्लोइड स्केल्स पाए जाते हैं और जो आगे जो रोस्ट्रम जो होता है, स्नॉट जिसे बोलते हैं, वो नॉर्मल होता है और थोड़ा सा आगे से गोल होता है। ये देखिए आप आगे से देखिए गोल होता है और नॉर्मल होता है वैसे। और एमिया जो है वो इसका डायग्राम है और एग्जाम्पल इसका एमीफॉर्मिस का एमिया है। तो सिस्टमेटिक पोजीशन जो है आप एग्जाम्पल ज़्यादा से ज़्यादा याद रखें प्रत्येक ऑर्डर के, ताकि आप प्रैक्टिकल जब भी हो तो उसमें आप ऑर्डर जो है ऑर्डर और जीनस तक आप आराम से बिना कुछ याद रखे इसका classification कर सको। जैसे एमिया का classification बहुत ईजी हो जाएगा, सुपर क्लास Pisces तक आ गए, उसके बाद सब क्लास जो है वो Actinopterygii और सुपर ऑर्डर Holostei और जो ऑर्डर है वो एमीफॉर्मिस और जीनस एमिया हो गया खुद, ठीक है। तो इसका classification हो गया। इसके अलावा ऑर्डर जो दूसरा जो ऑर्डर है सेमियोंटिफॉर्मिस, इसमें गोनोइड स्केल्स होते हैं और तिर्यक सीरीज के रूप में होते हैं, ऐसे ऐसे तिर्यक लगे होते हैं तिरछे टाइप के, ठीक है, जिसे हम ऑब्लिक्यू बोलते हैं। इसके अलावा स्नोट और बॉडी जो है वो इसकी लॉन्ग होती है, आगे से देख सकते हैं आप, बहुत लंबी जो बॉडी है इसकी, और स्नोट जो है वो इसका बहुत ही क्या है लंबा है। इसके अलावा एग्जाम्पल जो है वो लेपिडोस्टियस जो है वो इसका जाना माना जो एग्जाम्पल है वो यही है इसका लेपिडोस्टियस, जो कि Holostei सुपर सुपर ऑर्डर की सेमियोन्टीफॉर्मिस क्लास में ऑर्डर में आता है, ठीक है। तो ये दो सुपर ऑर्डर हो गए, एक नंबर सुपर ऑर्डर कॉन्ड्रियोस्टियाई, दूसरा जो ऑर्डर था वो Holostei था, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं लास्ट एंड फाइनल जो है सुपर ऑर्डर, जिसका नाम है Teleostei. और Teleostei जो मछलियां हैं इनमें याद रखने वाली बात यह है कि ग्रीक भाषा का शब्द है टीलियो, जिसका मतलब कंप्लीट, ओस्टियो मतलब बोन। ये भी एक शब्द जो है इस प्रकार से बना है कि पूरा जो है बॉडी है वो बोन से बनी होती है, ठीक है। Teleostei नाम दिया गया इसका। माउथ जो है इसका स्मॉल होता है, छोटा होता है। स्केल साइक्लोइड या टिनोइड टाइप के होते हैं। इसके अलावा टेल जो है वो होमो सर्कल होती है, यानी पीछे से जो लोब है एपी लोब और आइपो लोब ये बराबर होती है। इसके अलावा एडवांस और मॉडर्न जो मॉडर्न जो रे फिन्ड फिश हैं इसका इसे बोलते हैं टीलियोस्ट जो है ये एडवांस्ड रे फिन्ड फिश हैं और इसको बहुत सारे ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। इसमें से नॉर्मली हम पंद्रह ऑर्डर मानते हैं और पंद्रह ऑर्डर जो हैं केवल आपको ऑर्डर याद रखने हैं इनके पंद्रह, और इनके जो एग्जाम्पल हैं वो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके प्रैक्टिकल की दृष्टि से, तो आपको ये भी याद रखना है। जैसे ऑर्डर नंबर एक है क्लोपीफॉर्मिस, जिसमें सालमोन मछली आती है, ठीक है, ये मैं डायग्राम दिखाऊंगा आगे सालमोन मछली का भी। ऑर्डर नंबर दो है स्कोपेलिफॉर्मिस, जिसमें हार्पोडोन मछली आती है, हार्पोडोन मछली। ऑर्डर नंबर तीन जो है साइप्रिनिफॉर्मिस, Labeo आता है जिसमें। अगला ऑर्डर एंगुलिफॉर्मिस, जिसमें Anguilla आती है, ठीक है, Anguilla. बेलोनिफॉर्मिस, जिसमें एक्जोसिटस आती है, जिसे उड़न मछली भी बोलती है, एक्जोसिटस, ठीक है। और सिनगेथीफॉर्मिस, सिनगेथीफॉर्मिस में हिप्पोकैम्पस आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो समुद्री घोड़ा बोलते हैं जिसे हम, ठीक है। इसके अलावा ओफियोसेपेलिफॉर्मिस, इसमें चेना आती है, चेना, ओके। और दूसरा आगे वाला जो ऑर्डर है इसे हम सिम्ब्रेंकिफॉर्मिस, जिसमें सिम्ब्रेंकस आती है। इसके अलावा मेस्टा सेम्बेलिफॉर्मिस, जिसमें मेस्टा सेम्बेलिस आती है। इसके अलावा पेरसीफॉर्मिस जो है इसमें एनाबेस आती है, एनाबेस। इसके अलावा स्कॉर्पियनिफॉर्मिस जो है इसमें टेरोइस आती है। इसके अलावा प्लूरोनेक्टिफॉर्मिस जिसमें प्लूरोनेक्टस आती है। और एकाइनिफॉर्मिस इसमें एकाइनस आती है। और टेट्राओडोंटोफॉर्मिस जिसमें डायोडोन आती है, डियोडोन, ठीक है। और लास्ट जो ऑर्डर है इसका वो है लोफीफॉर्मिस, जिसमें लोफियस आती है, ओके। तो ये ऑर्डर आपको एक जगह नोट करने हैं और थोड़ा टाइम लगेगा, पर आपको ये अच्छे से रीड करने हैं, ठीक है। तो ये जो है ये हमारा हो गया पूरा जो classification था टीलियोस्ट। और ये मछलियाँ जो है इनके रियल में डायग्राम जो है वो आप ये देख सकते हैं, ये इस प्रकार से डायग्राम जो है आपको दिखाए जाते हैं यहाँ पे। ये हिप्पोकैम्पस का डायग्राम है, ठीक है। और ये जो है यहाँ पे एक्सोसिटस का डायग्राम है, ठीक है। इसके अलावा ये बहुत सारे डायग्राम है, आप आराम से इस डायग्राम को जूम करके देख लेना और मैं पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं डायग्राम को। सभी की सभी मछलियाँ जो हैं वो इंपॉर्टेंट है, एक एक मछलियाँ प्रैक्टिकल में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे आगे स्पॉट रखे जाते हैं तो उनमें हमें classification करना होता है, करेक्टर करने होते हैं, तो हम डायग्राम से और जो ये इतना है ना, अगर आप इतना कर लोगे तो आप आराम से इनके करेक्टर, डायग्राम और classification कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये भी कुछ मछलियाँ हैं जो जिसमें देखो आप डायग्राम है, आपको एक एक डायग्राम जो है वो अच्छे से दिखाया गया है। ओके, चलो ये हो गया हमारा जो तीसरी क्लास जो थी Osteichthyes मछलियों की, वो हमारी कंप्लीट हो गई। हमने पहले देखा प्लेकोडर्मी क्या था, उसके बाद हमने कॉन्ड्रिक्थीज देखा था, और ये आज हमारी Osteichthyes कंप्लीट हो गई। और आगे भी मैं अब और इससे जो मछलियों से रिलेटेड जो वीडियो हैं, जैसे फिन कितने टाइप के होते हैं, टेल कितने टाइप के होते हैं, इनमें फिन्स का ओरिजिन कैसे होता है, स्केल्स जो है इनमें कितने टाइप के होते हैं, कैसे बनते हैं स्केल्स, तो इनके ओरिजिन कैसे होता है, तो ये सभी वीडियो जो है वो मैं आपसे लाता रहूँगा आपके पास। और आप जो नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ बिल्कुल भी शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।